I am S.K. Mishra and I welcome you to the sharp career. तुम भग बत्तमीज हो, तुम एक नंबर के बत्तमीज हो, वो एक नंबर का बत्तमीज है, इस तरीकिते हम बोलते हैं, बत्तमीज, अंग्रेजी क्या होगी, जितने मैंने लिखे च्छे के च्छे अजेक्टिव हैं, पहली बाद सुन लेजे, बत्तमीज के अंग्रेजी होग बत्तमीज है, how rude of them, वो कितने बत्तमीज है, तो इस तरी किसे हम किसी के लिए भी कह सकते हैं, धीठ, धीठ की अग्रेजी होती है, insolent, यदि पहरे ही sentence में वह एक नंबर का बत्तमीज है, he is rude of the first order, किसी भी sentence में, इस तरी किसी जोर सकते हैं, जैसे धीठ, he is an insolent of the first order, वो एक नंबर का धीठ है, और यदि हम कहें, how insolent of you, तुम कितने धीठ हो, इस तरी किसे कह सकते हैं, the student was insolent of the first order, लगका एक नंबर का धीठ था, असब्य की अग्रेजी uncivilized होती है, adjective है यह, I don't like uncivilized boys, मुझे असब्य लड़के पसंद नहीं है, यदि आपको कहना है कि लोग पसंद नहीं है, तुम पीपल कर दीची है, P, E, O, P, L, E, How uncivilized of you, तुम कितने बत्तमीज हो, असब्य हो, You are uncivilized of the first order, तुम एक नंबर के, एक नंबर के असब्य हो, अब गुस्ताफ की अंग्रेजी देखें, गुस्ताफ, चीकी, चीकी इसकी अंग्रेजी होगी, She was a cheeky girl, वो एक गुस्ताफ लड़की थी, How cheeky of you, तुम कितने गुस्ताफ हो, जबान चलाने वाले को कहते हैं, जबान चलाता है, अब देखें, She was a cheeky girl of the first order, वो एक नंबर की गुस्ताफ लड़की थी, किसी में भी of the first order लगा दे, तो एक नंबर का हो जाएगा, बेशर्म, बेशर्म की अग्रेजी, shameless और impudent होती है, shameless मैं बताएं दे रहा हूं, बेशर्म की होती है, impudent, I have never seen such an impudent person, मैंने इतना बेशर्म आदमी कभी देखा नहीं, You are impudent of the first order, तुम एक नंबर की बेशर्म हो, How impudent of you, तुम कितने बेशर्म हो, How impudent of him, वो कितने, कितना बत्तमीज है, एक बहुत जादा बत्तमीज यह कहने का मतलब यह है, मूँ जोर की अग्रेजी होती है, impertinent, मूँ जोर, जवान चलाने वाला, बढ़ो से जवान चलाने वाला, I don't talk to him, because he is impertinent, मैं उससे बात नहीं करता हूं, क्योंकि वो बहुत मूँ जोर, जवान चला देता है, कुछ का कुछ कह देता है, How impertinent he is, या हम कह सकते हैं, How impertinent of you, तुम कितने मूँ जोर हो, या He is impertinent of the first order, वो एक नमबर का मूँ जोर है, कैसी लगी है मेरी वीडियो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, God bless you, thank you very much.